नमस्कार, ये आकाशवाणी पटना है। अब आप खालिद रशीद से प्रादेशिक समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। राज्यपाल फागू चौहान आज पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में शपथ दिलाएंगे। लोक आस्था का महापर्व छठ के दूसरे दिन आज खरना का अनुष्ठान किया जा रहा है। राज्य में कोविड-19 संक्रमण से ठीक होने वालों की दर 97% हुई। अब तक लगभग 2,22,000 मरीज हुए स्वस्थ। और प्रदेश भर में मौसम के मिजाज में तेजी से आ रहा है बदलाव। अगले 2 दिनों में धुंध बढ़ने के साथ तापमान में भी गिरावट आने की संभावना। बुलेटिन की शुरुआत इस संकल्प के साथ। कोविड-19 महामारी के खिलाफ देश एकजुट होकर लड़ रहा है। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के 3 आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें।
कोविड-19 से बचाव और सुरक्षित रहने के 3 उपाय। मास्क लगाएं, 2 गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
अब समाचार विस्तार से। राज्यपाल फागू चौहान आज पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में शपथ दिलाएंगे। 17वीं विधानसभा के गठन के बाद इसकी पहली बैठक 23 नवंबर से शुरू हो रही है। ये बैठक विधानमंडल के विस्तारित भवन के सेंट्रल हॉल में आयोजित की जाएगी। 5 दिवसीय सत्र में 23 और 24 नवंबर को प्रोटेम स्पीकर नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाएंगे। 25 नवंबर को विधानसभा के नए अध्यक्ष का चुनाव किया जाएगा। इसी दिन नई सरकार विधानसभा में विश्वास मत हासिल करेगी। राज्यपाल फागू चौहान 26 नवंबर को विधानमंडल की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगे। 27 नवंबर को विधानसभा और विधान परिषद की बैठकों में राज्यपाल के अभिभाषण पर वाद विवाद और सरकार का उत्तर होगा। संसदीय कार्य विभाग ने 17वीं विधानसभा के औपबंधिक कार्यक्रम की अधिसूचना जारी कर दी है। पूर्व उप मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी को विधान परिषद की आचार समिति का अध्यक्ष मनोनीत किया गया है। वहीं पूर्व जल संसाधन मंत्री संजय झा को याचिका समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। विधान परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने इस संबंध में अपनी सहमति दे दी है। राज्य सरकार के नवनियुक्त मंत्रियों ने अपने अपने विभागों में पदभार ग्रहण करने के बाद कामकाज की शुरुआत कर दी है। इन मंत्रियों ने बिहार के विकास को अपनी प्राथमिकता बताया है। पदभार ग्रहण के बाद उप मुख्यमंत्री और पंचायती राज विभाग की मंत्री रेणु देवी ने कहा कि नल जल समेत विभाग की अन्य योजनाओं की समीक्षा छठ बाद की जाएगी। उन्होंने कहा कि योजनाओं को लाभकारी बनाने का हर संभव प्रयास किया जाएगा।
ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि हर खेत तक पानी पहुंचाना सरकार का लक्ष्य है और इसके लिए अलग से बिजली के फीडर लगाए जाएंगे। कला, संस्कृति और युवा विभाग के मंत्री मंगल पांडेय ने कहा कि सरकार युवाओं और कलाकारों का मान बढ़ाएगी और प्रदेश में सांस्कृतिक कार्यक्रमों को बढ़ावा दिया जाएगा। गन्ना उद्योग मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि चीनी मिलों की समस्याओं को दूर किया जाएगा। राजस्व और भूमि सुधार मंत्री रामसूरत कुमार ने पदभार ग्रहण करने के बाद कहा कि जमीन संबंधित कामों का निर्धारित समय में निपटारा किया जाएगा। लघु जल संसाधन मंत्री संतोष कुमार सुमन ने कहा कि जल जीवन हरियाली मिशन के कामों में तेजी लाई जाएगी।
चदर उघारी जब देखले हो दीनानाथ, कौन संकट पड़ल।
लोक आस्था का महापर्व छठ के दूसरे दिन आज खरना का अनुष्ठान किया जा रहा है। शाम को व्रती खरना का प्रसाद ग्रहण करेंगे। कल अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य और शनिवार की सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ्य अर्पित करने के साथ छठ महापर्व संपन्न होगा। प्रदेश में विभिन्न नदी, पोखर और तालाबों में छठ घाटों के सौंदर्यीकरण तथा उन्हें सुरक्षित बनाने के कार्य को अंतिम रूप दिया जा रहा है। प्रदेश में कोरोना के असर को देखते हुए इस बार घाटों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है और अर्घ्य के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की पूरी व्यवस्था की गई है। विशेष सतर्कता को लेकर पटना, औरंगाबाद, दरभंगा और वैशाली समेत 12 जिलों में अतिरिक्त बलों की तैनाती की गई है। प्रशासन ने बुजुर्गों और बच्चों को घाट पर नहीं ले जाने का निर्देश दिया है। इधर पटना के प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने गंगा घाटों का निरीक्षण किया और सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत बनाए रखने का निर्देश भी दिया। जिला प्रशासन ने छठ को लेकर नियंत्रण कक्ष बनाया है। जिले में 2500 जवानों को सुरक्षा की कमान सौंपी गई है और 5 अस्थायी थाने बनाए गए हैं। छठ को लेकर बाजारों में रौनक देखी जा रही है। छठ के पूजन सामग्री, मिट्टी के चूल्हे और आम की लकड़ी की खूब बिक्री हो रही है। विभिन्न जिला मुख्यालयों से हमारे संवाददाताओं ने खबर दी है कि पूरा माहौल भक्तिमय हो गया है। सुबह से ही छठ घाटों पर व्रतियों की भीड़ देखी जा रही है। छठ के गीतों से वातावरण गुंजायमान है।
चदर उघारी जब देखले हो दीनानाथ, कौन संकट पड़ल।
छठ महापर्व के अवसर पर होने वाली अतिरिक्त भीड़ के मद्देनजर रेलवे प्रशासन ने आज से 30 नवंबर तक पटना से दरभंगा और सहरसा के लिए विशेष मेमू सवारी गाड़ियां चलाने का निर्णय लिया है। पटना दरभंगा के बीच सवारी गाड़ी प्रतिदिन सुबह 7 बजे पटना से खुलेगी। ये ट्रेन पाटलिपुत्र, सोनपुर, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर होकर दोपहर 1:30 बजे दरभंगा पहुंचेगी।
पुणे दरभंगा से ये ट्रेन दोपहर 3 बजे खुलेगी और रात्रि 9:30 बजे पटना पहुंचेगी। इसके अलावा पूर्व मध्य रेलवे कई अन्य ट्रेनों का परिचालन भी कर रहा है। रेलवे ने स्टेशनों पर सुरक्षा बढ़ा दी है। नशाखुरानी गिरोहों के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। स्टेशनों पर यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है। इधर पटना हवाई अड्डे पर पहुंच रहे यात्रियों की कोरोना जांच की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 29 तारीख को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की यह 71वीं कड़ी होगी। एक ट्वीट में श्री मोदी ने कहा कि जीवन यात्रा को प्रेरित करने वाली कई कहानियां और रोचक जानकारियां उन्हें पहले से ही मिली हैं। प्रधानमंत्री ने लोगों से नमो ऐप, MyGov पर अपने विचार साझा करने को कहा है। 1800117800 पर हिंदी या अंग्रेजी में अपने संदेश रिकॉर्ड कराए जा सकते हैं। लोग 1922 पर मिस कॉल कर SMS के जरिए अपने सुझाव प्रधानमंत्री को भेज सकते हैं। रिकॉर्ड किए गए कुछ संदेश प्रसारित भी किए जाएंगे। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी पटना से सुन रहे हैं। राज्य में कोविड-19 संक्रमण से ठीक होने वालों की दर 97% हो गई है। अब तक लगभग 2,22,000 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं 1201 लोगों की इस महामारी से मृत्यु हुई है। इधर प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोविड संक्रमण के 734 नए मामले सामने आए हैं। सबसे अधिक 285 नए मामलों की पुष्टि पटना जिले में हुई है। वहीं पूर्णिया में 39, वैशाली में 34, मुजफ्फरपुर में 33, बेगूसराय और मधुबनी से 20-20 और गया और सहरसा में 18-18 नए मामलों की पुष्टि हुई है। राज्य सरकार ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए सोनपुर में लगने वाले वार्षिक मेले को स्थगित कर दिया है। देश में कोविड से स्वस्थ होने की दर 93.52% हो गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान 44,000 से अधिक मरीज स्वस्थ हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारी ने बताया कि अब तक 83,35,000 रोगी इलाज के बाद स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान में करीब 4,46,000 लोगों का इलाज चल रहा है। पिछले 24 घंटों के दौरान 38,617 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। मृत्यु दर 1.47% है, जो विश्व के अन्य देशों की तुलना में काफी कम है। पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना से 474 लोगों की मौत हुई है। इसके साथ ही मृतकों की संख्या 1,30,993 हो गई है। वरिष्ठ चिकित्सा विशेषज्ञ डॉक्टर नरेंद्र सैनी ने कहा है कि कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों से अवसाद और अन्य मानसिक समस्याएं हो रही हैं। डॉक्टर सैनी ने कहा कि कोविड-19 से सभी आयु वर्ग के लोग प्रभावित हो रहे हैं।
ये जो डिप्रेसिव एंजाइटी ये बच्चों में है और सभी तरह की पॉपुलेशन में हो रहा है ये कोरोना का इफेक्ट। जैसे जैसे कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं, ऑलमोस्ट एक साल हो गया कोरोना को आए हुए, अभी भी हम इसके बारे में नई नई चीजें पता लग रहा है हमें। तो क्लिनिकल सिम्टम्स में हमने देखा कि अमूमन जितने बुखार होते हैं, दर्द होती है, थोड़ा बहुत बुखार आता है, लेकिन इसमें हम देख रहे हैं कि नए नए तरीके के चीजें मालूम चल रही हैं, जैसे टेस्ट का पता न लगना, स्वाद का पता न लगना, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, न्यूरोसिस, तो ये देखा गया और बच्चों में खासतौर पर देखा गया, लेकिन मैं कहूंगा कि बड़ों में भी ये देखे जा रहे हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने क्षय रोग उन्मूलन के लिए जन आंदोलन चलाने की आवश्यकता पर बल दिया है। उन्होंने इसके लिए कार्यनीतिक परामर्श, वैचारिक नेतृत्व और सुदृढ़ सामाजिक तथा राजनीतिक इच्छा शक्ति की आवश्यकता पर जोर दिया। डॉक्टर हर्षवर्धन नई दिल्ली में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से क्षय रोग उन्मूलन भागीदारी बोर्ड की 33वीं बैठक को संबोधित कर रहे थे। डॉक्टर हर्षवर्धन ने भारत के टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान पर प्रकाश डाला, जिसका उद्देश्य स्थायी विकास लक्ष्यों के तहत 2025 तक क्षय रोग को समाप्त करना है। आज विश्व शौचालय दिवस है। यह दिन लोगों में साफ सफाई के प्रति जागरूकता पैदा करने और शौचालय के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय का पेयजल और स्वच्छता विभाग स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत लोगों में सुरक्षित साफ सफाई को प्रोत्साहित करने के लिए विश्व शौचालय दिवस मनाएगा। इस अवसर पर जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत सर्वोच्च जिलों और राज्यों को स्वच्छता पुरस्कार से सम्मानित करेंगे। राजधानी पटना समेत प्रदेश भर में मौसम के मिजाज में तेजी से बदलाव आ रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के वैज्ञानिक चंदन कुमार ने बताया कि अगले 2 दिनों में धुंध बढ़ने के साथ तापमान में भी गिरावट आ सकती है।
विगत 24 घंटों के दौरान मौसम शुष्क रहा और आसमान साफ रहा। उत्तर बिहार में तापमान सामान्य से 1 डिग्री कम रहा और दक्षिण बिहार में सामान्य से लगभग 1 डिग्री अधिक रहा। रात के तापमान में प्रदेश भर में सामान्य से 1 डिग्री की वृद्धि दर्ज की गई। वहीं भागलपुर में सामान्य से लगभग 2 डिग्री कम दर्ज की गई। वायु की गुणवत्ता में सुधार देखी गई है। आने वाले 2-3 दिन मौसम साफ रहेंगे तथा सुबह के समय में धुंध छाए रहने की संभावना है। धीरे धीरे रात के तापमान में गिरावट होने की प्रबल संभावना है।
अब पटना से प्रकाशित प्रमुख समाचार पत्रों की सुर्खियां। आज के सभी समाचार पत्रों ने छठ से जुड़ी खबरों को पहले पन्ने पर सचित्र प्रकाशित किया है। इसके साथ ही कोरोना से जुड़ी सावधानी की खबर को पहले पन्ने पर जगह दी गई है। दैनिक हिन्दुस्तान ने नवनियुक्त मंत्रियों की संपत्ति से जुड़ी खबर को सुर्खी बनाते हुए लिखा है, बिहार के नए मंत्रियों में 93% करोड़पति। हिन्दुस्तान की एक अन्य सुर्खी है, कांग्रेस के बिहार प्रभारी शक्ति सिंह गोहिल ने इस्तीफा भेजा, प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने की इस्तीफे की पेशकश। दैनिक जागरण ने संविदा पर नियुक्ति से जुड़ी खबर को सुर्खी बनाते हुए लिखा है, बड़े पैमाने पर बहाली की तैयारी, सभी विभागों से मांगा ब्यौरा। प्रभात खबर ने मदरसा, संस्कृत और अल्पसंख्यक हाई स्कूलों के शिक्षकों के वेतन में वृद्धि को अपनी सुर्खी बनाया है। अखबार ने लिखा है कि इस संबंध में सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी है। दैनिक भास्कर ने कोरोना वैक्सीन के ट्रायल को सुर्खी बनाते हुए लिखा है, फाइजर की कोरोना वैक्सीन फेज 3 के ट्रायल में 95% रही असरदार। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राज्यपाल फागू चौहान आज पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में शपथ दिलाएंगे।
लोक आस्था का महापर्व छठ के दूसरे दिन आज खरना का अनुष्ठान किया जा रहा है। राज्य में कोविड-19 संक्रमण से ठीक होने वालों की दर 97% हुई। अब तक लगभग 2,22,000 मरीज स्वस्थ हुए। और प्रदेश भर में मौसम के मिजाज में तेजी से आ रहा है बदलाव। अगले 2 दिनों में धुंध बढ़ने के साथ तापमान में भी गिरावट आने की संभावना। इसके साथ ही आकाशवाणी पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का ये अंक समाप्त हुआ।
कोविड-19 से बचाव और सुरक्षित रहने के 3 उपाय। मास्क लगाएं, 2 गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।